So, finally, Big Boss के ये तो ex-contestants की हुई है मुलाकात और जब इन तो ex-contestants की हुई मुलाकात तो क्या कुछ हुआ चली बताऊंगे आपको इस वीडियो में नमस्कार मैं स्टग्दा स्वाखद करती हूँ आप सभी का वमारे चानल पर आपको बता दू कि recently evicted contestant यानि कि उर्फी जावेद जो कि Big Boss OTT contestant रह चुकी है finally eviction के बाद काफी खबरे आ रही थी कि उनकी re-entry होने वाली है राखी सावंत के साथ यानि कि अभी recently जब राखी सावंत आई थी Sunday के वार और weekend के वार पर तब ये खबरे आ रही थी कि राखी सावंत उर्फी जावेद को लेकर एंटर करने वाली हैं Big Boss के घर में लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ लेकिन आपको बता दू कि अब ऐसा हुआ है कि Big Boss की ये दो ex-contestants की हुई है मुलाकार जहां उर्फी जावेद और राखी सावंत एक साथ आ रही है नजर वेल काफी प्यारे से पिक्चर्स शेयर किये हैं राखी और उर्फी ने जहां पर उन्हों लिखा है वेल गाइस आपको बता दू कि राकी होट काफी अंदाज में नसर आ रही है रेड कलर की आउटफट में नसर आ रही है वहीं उर्फी भी काफी ज़्यादा हॉट अफदार में नसर आ रही है after all जब दो hot beauties एक साथ हो तो गर्मी तो बढ़नी है तो ऐसे मैं आपको बतादू कि बिग बॉस की ये दो एक contestants की हुई मुलाकात जहां इनकी दिन और भी हो गई हसी और ये दोनोंने काफी की हैं मस्ती और जिनके pictures हो रहे हैं शोशल मीडिया पर बारल हलाकि आपको बतादू कि राकी सावन्त एक entertainment queen है और राकी सावन्त वेल ऐसे भी जब भी किसी से मुलाकात होती है राकी सावन्त की जब बें interactions होते हैं उनके कोई भी post होते हैं हर कुछ entertaining होता है पर राकी और उर्फी जब एक साथ मिली तो वेल काफी कमाल धमाल हुआ होगा ऐसे मैं आपको बतादू कि राकी और उर्फी के एक साथ के ये पिक्चर्स फैंस को काफी पसंद आ रहे हैं बाक तो बाक कॉंपलिमेंस और कमेंस के जा रहे हैं तो वेल गाइस आप भी देखिए इन पिक्चर्स को जिसमें राकी सावंत और उर्फी जावेद एक साथ नजरारी है और इनकी जब हुई मुलाकात तो वेल क्या कुछ हुआ हुई बात पिलहाल आप इनके पिक्चर्स को देखे और बताए कैसा लगा इनका ये प्यारा सा मुलाकात कॉमें सेक्चन में कॉमेंट करना बिलकुर ना भूलें और आप हमारे कॉमें बताए कि क्या आप चाहते हैं कि राकी सावंत और उर्फी जावेद दोनों की एन्ट्री हो जाए बिस और बोस के घर में कॉमें हमारे साथ शेर करें तब हम बॉल्लीवोड टीवी दुनिया से जड़ी हरी खबरों के लिए रेखते रहे हमारा चानल